Hello students, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel quality coaching online classes में। इस वीडियो में जो है एज से रिलेटेड मैं क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूं और ये मेरा पार्ट टू है, तो इंट्रोडक्शन के लिए आप पार्ट वन जरूर देखना। तो बच्चों न्यू वैरायटीज ऑफ क्वेश्चन के साथ इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने है। Arjun was a four times as old as his son. कह रहा है कि अर्जुन जो है वो क्या है, four times as old as his son, अपने सन से चार गुना बड़ा है। Eight year ago, eight year ago past की बात कर रहा है। After eight years Arjun will be twice as old as his son. और आने वाले भविष्य के आठ साल में क्या होना वाला है, ये अपने बेटे से दो गुना हो जाता है। Find out their present age, तो बताना है कि प्रेजेंट एज क्या होगा। तो बच्चों ऐसे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं, इक्वेशन तो फॉर्मेशन होगा लेकिन सॉल्व कैसे करेंगे, तो बहुत ही सिंपल है। पहले आप लिख लो पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, मैंने बताया था ना ट्रिक में, इंट्रोडक्शन में। चलिए इसमें अब आपको होता है कि किसको बेस लिया जाए। देखो सारी चीजें क्या कर रहा है, सन पर डिपेंड है, सब क्या है, सन पर डिपेंड है। कैसे, father is four times of son, three times of son, ऐसा बोल रहा है ना अर्जुन को। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम प्रेजेंट एज किसका लेंगे बच्चों, यहाँ बना लेते हैं सन और हेडिंग बना लेते हैं फादर। क्लियर है? तो अगर सन का प्रेजेंट एज हमने क्या माना, एक्स माना, लेट, मैंने क्या किया, let present age of son is x, son का एज क्या है बच्चों, एक्स है। अब बोला है कि Arjun was four times as old as his son eight year ago. तो पहले ये पता करना होगा ना कि जो ये लड़का था वह आठ साल पहले क्या उम्र थी, है कि नहीं। तो सिंपल सा बात है, अगर मैं पूछूं कि तुम्हारी उम्र आठ साल पहले क्या थी तो क्या करने वाले हो, आठ साल अपनी उम्र से घटा दोगे, बताओगे। ऐसी प्रेजेंट एज इसका एक्स था तो मैंने क्या किया, एक्स में से एट ईयर लेस कर दिया। ओके, एक बेस हमें मिल गया। आगे क्वेश्चन में बोल रहा है after eight year Arjun will be twice as old as his son. अपने सन की उम्र का दो गुना हो जाता है, तो सन की उम्र पहले क्या है, आठ साल बाद, ये पता करना होगा कि नहीं। तो सन की उम्र क्या हो जाएगी, आज मैं हूं तीस साल का, तो आठ साल बाद एक्स प्लस एट का हो जाऊंगा। ओके है, अभी मैंने सिर्फ सन का निकाला है, अभी किसका निकाला है, सन का। अब एक बार दोबारा से क्वेश्चन पढ़िए साथ में मेरे। Arjun was four times as old as his son eight year ago. आठ साल पहले अर्जुन क्या था, अपने सन का फोर टाइम्स था। क्या था? फोर टाइम्स, यानी फादर का एज, यानी अर्जुन का एज, किसका बच्चों? अर्जुन का एज क्या हो गया आपका? फोर एक्स माइनस एट का फोर। ऐसा मैंने क्यों लिखा? क्योंकि क्वेश्चन में बोल रहा है टाइम्स, फोर टाइम्स, किसके? अपने सन की उम्र का। कौन सी उम्र का? जो आठ साल पहले था, तो आठ साल पहले ये उम्र था, इसी का ये चार गुना हो गया। ओके है, आगे क्या बोला था? After eight year Arjun will be twice as old as his son. वह आठ साल बाद वह अपने सन का एट ईयर एगो में सन का क्या हो जा रहा है? ट्वाइस हो जा रहा है। क्या हो जा रहा है बच्चों? ट्वाइस हो जा रहा है, टू टाइम्स। कौन सी उम्र का? जो उसके सन का आठ साल के बाद वाला है, यानी क्या हो जा रहा है? Two x plus eight. Okay है, तो बच्चों यहाँ पे जब भी इक्वेशन का हम लोग कंपैरिजन करते हैं, फॉर्मेशन करते हैं, तो वह एक पर्सन का उठा के करते हैं, उसको बैलेंस करने की कोशिश करते हैं। देखो यहाँ पे क्या है, आठ साल पहले का उम्र दिया है बच्चों फोर एक्स माइनस एट, ये क्या है? अर्जुन की उम्र है, और मैं कह सकता हूँ ये उम्र अगर मुझे बराबर करना है एक्स प्लस एट, तो क्या ये बराबर है? क्या ये इक्वल है? नहीं है। क्यों नहीं इक्वल है बच्चों? क्योंकि यह है आठ साल पहले, प्रेजेंट से आठ साल पहले का उम्र है अर्जुन का, और ये उम्र जो है प्रेजेंट के आठ साल बाद का है। ओके है, तो इसका मतलब क्या है कि अगर यहां से यहां हम देखें तो एट ईयर ये हो गया और यहां से यहां एट ईयर हो गया, यानी इस, इस उम्र से इस उम्र की दूरी कितनी है बच्चों? सिक्सटीन ईयर्स की है। कितनी है? सिक्सटीन ईयर्स की है। तो ये उम्र जो है सोलह साल ज्यादा है, किससे? इस वाले से सोलह साल ज्यादा है। अगर इस वाले से ये सिक्सटीन ईयर्स ज्यादा है तो बराबर करने के लिए क्या करना होगा, या तो मैं इधर प्लस सिक्सटीन लिख दूं या तो इधर मैं माइनस सिक्सटीन कर दूं, दोनों में से आप कुछ भी कर लो। क्यों? दोनों को बराबर करना है। यहां से यहां तक आने में सिक्सटीन ईयर्स आ रहा है, तो मैंने क्या किया, ये सिक्सटीन ईयर्स इसमें से घटा दिया, अब हो गए ये दोनों बराबर, अब हो गए दोनों बराबर। अब सॉल्व कर लो फटाफट, four x minus thirty two, two x, two plus eight sixteen minus sixteen, sixteen से सिक्सटीन कैंसिल हो गया, यहाँ पे टू एक्स इधर आ गया तो four x minus two x हो गया बच्चों, माइनस थर्टी टू उधर गया तो क्या हो गया, थर्टी टू हो गया, therefore two x is equals to thirty two, therefore x is equals to sixteen, x is equals to sixteen आ गया बच्चों। अब देखो एक्स सिक्सटीन आ गया, अब बोला क्या था, their present age, यानी दोनों का एज पता करना था, तो एक का तो आ गया, किसका आ गया भाई, सन का आ गया है। सन का उम्र कितना है, सिक्सटीन ईयर। लेकिन यहाँ पे डायरेक्ट अर्जुन से कोई रिलेशन नहीं है। ओके बच्चों, तो अर्जुन से जब कोई रिलेशन नहीं है तो चाहे हम इसको उठा ले चाहे इसको उठा ले, किसी एक को उठा लेता हूं। तो एक में से मैंने क्या किया, इनको उठा लिया। लिखा हुआ था अर्जुन का उम्र, अर्जुन का जो एज था eight year ago, eight year future में है ना, फ्यूचर वाला, ठीक है, क्या था ये? टू एक्स प्लस एट था। ओके बच्चों, टू एक्स प्लस एट था ना। अच्छा ये फ्यूचर का है ना और जाना का है, प्रेजेंट में जाना है ना, हमें निकालना ये वाला है ना, तो हम क्या करेंगे? माइनस एट कर देंगे। क्या करेंगे? माइनस एट, तब आएगा क्या? प्रेजेंट एज। क्या आ जाएगा बच्चों? Present age of Arjun. Okay, minus eight कर दिया। आइए अब एक्स की वैल्यू पुट कर ले। एक्स कितना निकाला था आपने? सिक्सटीन निकाला था, तो सिक्सटीन यहाँ पुट कर लिया मैंने, plus eight minus eight, therefore सोलह आठ चौबीस, दो गुणे चौबीस माइनस आठ अड़तालीस माइनस आठ, देयरफॉर फोर्टी ईयर्स। ये हो गया अर्जुन का एज। किसका एज? अर्जुन का। अर्जुन का एज ये है और एक्स फॉर सन का एज, एक्स फॉर सन का एज ये है। अर्जुन का एज क्या आ गया बच्चों? फोर्टी ईयर्स। समझ में आया ये? आराम से देखो, फोकस करके देखो, डिफरेंट क्वेश्चन है, प्रैक्टिस छूट गया होगा तो थोड़ा सा समय लगेगा, समझ में आएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगर समझ में आ गया तो जल्दी से लाइक बटन प्रेस कर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों देखते हैं क्या है। One year ago the ratio of the Ramesh and Shyam was six is to seven. One year ago यानी कि पास्ट की बात कर दिया इसने, पास्ट की बात किया। कितना गैपिंग है? वन ईयर की गैपिंग है। क्लियर है? वन ईयर की गैपिंग है, ठीक है ना। अब क्या बोल रहा है कि वह सिक्स इज टू सेवन, दोनों लोग के रेशियो में क्या है? सिक्स इज टू सेवन है one year ago respectively. Four year hence this ratio would be seven is to eight. अगर मैं प्रेजेंट से कहाँ जाऊं, फोर ईयर आगे जाऊं, किसमें, फ्यूचर में, तो इनका रेशियो क्या हो जाता है? सेवन इज टू एट हो जाता है। How old is Shyam, how old is Shyam? बहुत ही आसान है, बहुत ही आराम से होगा क्वेश्चन, ध्यान दो। रेशियो जब भी होता है तो पहले तो क्या करो, इसमें एक्स एक्स लगा दो, लगा दिए। अब यहाँ पे पहला वाला कौन है? पहला रमेश है, तो ये रमेश हो गए और ये हो गए श्याम। क्लियर है ये बात? यहाँ पे लिख लेता हूं रमेश इज टू श्याम, ठीक है ना, यही इनका रेशियो, जो पहले है वो पहले है, ठीक है ना। सिक्स एक्स हो गया, सेवन एक्स हो गया। अच्छा ये रेशियो कितने पे बदल जाता है बच्चों? तो ये रेशियो आ जाता है सेवन अपॉन एट पे आ जाता है। किस पे आ जाता है? सेवन अपॉन एट पे। ये था सिक्स एक्स सेवन एक्स और ये सेवन अपॉन एट हो गया, लेकिन कब हुआ? जब वह यहां से यहां तक ट्रेवल किए अपने जिंदगी में। टोटल ट्रैवलिंग टाइम कितना हो गया? जब भी हम इधर बढ़ते हैं फ्यूचर की तरफ तो ऐड होता है ना, वन प्लस फोर। कितना ईयर ट्रेवल किया इन्होंने? फाइव ईयर ट्रेवल किया। कॉन्सेप्ट याद है कि नहीं? नहीं याद है तो जल्दी से जाओ फर्स्ट वीडियो देखो, बताया था कि जब पास्ट से फ्यूचर में जाते हैं तो ऐड होता है, तो एक साल प्रेजेंट में आने के लिए चार साल यहाँ, तो कुल कितने ऐड होंगे? फाइव ईयर। तो इन्होंने ट्रैवलिंग कितना किया है अपने लाइफ में? फाइव ईयर ट्रैवलिंग किया है। तो मैंने फाइव ईयर, ये वाई नहीं लिखता नहीं तो कंफ्यूज होगा वेरिएबल के साथ, फाइव ईयर ऐड कर दिया। जब दोनों की उम्र में पांच पांच साल ऐड किया तो रेशियो क्या आ गया? सेवन अपॉन एट आ गया। कई तरीके होते हैं सॉल्व करने के लिए, सबसे इजी मेथड बता रहा हूं।
अब आता है क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। क्या होगा बच्चों, six x plus five seven seven x plus five. आओ सॉल्व कर लेते हैं फटाफट। एट सिक्स जा फोर्टी एट एक्स, फोर्टी हो गया एट फाइव जा फोर्टी नाइन एक्स हो गया सेवन सेवन जा सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। जो एक्स टर्म है उसको इधर लेके आते हैं तो फोर्टी एट एक्स और माइनस फोर्टी नाइन एक्स और थर्टी फाइव और माइनस फोर्टी है ना, माइनस फोर्टी, ठीक है। अब यहां ध्यान दो क्या बचा, minus x is equal to minus five बचा, माइनस से माइनस कैंसिल, एक्स बराबर क्या आ गया फाइव, एक्स बराबर क्या आ गया फाइव, एक्स की वैल्यू फाइव है और एक्स कहाँ लगाए थे, तो आपने यहाँ एक्स लगाया था, ओके है। एक्स बराबर फाइव आ गया है बच्चों, पूछा किसका है, श्याम का, श्याम का रेशियो सेवन एक्स यानी सेवन इंटू फाइव यानी कि श्याम का उम्र पैंतीस साल। कितना आ गया बच्चों श्याम का उम्र, ध्यान देना पैंतीस साल आया है, बट आंसर नहीं है ये पैंतीस साल। क्यों? क्योंकि ये पास्ट वाला उम्र है पैंतीस साल, पूछा क्या है प्रेजेंट वाला, तो पास्ट से प्रेजेंट में आने के लिए कितना जोड़ने की जरूरत है, वन ईयर। फटाक से ऐड कर दो वन ईयर, तो आंसर कितना हो गया थर्टी सिक्स। यही उम्र होगा क्या श्याम का। आगे आंसर, ये जब टेबल आपके सामने रहेगा ना तुरंत सॉल्व होगा, फटाफट क्वेश्चन सॉल्व होंगे। जल्दी से लाइक बटन प्रेस कर दो अगर समझ में आ गया हो तो, और नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, the product of the age of Sudha and Shefali is 120, यानी सुधा और शेफाली की उम्र का प्रोडक्ट क्या दिया है बच्चों, 120 दिया है। If twice of the age of Shefali is more than Sudha age by 8 years, find out the age of Shefali. तो बताना क्या है शेफाली का एज। तो यहाँ पर बेटा पास्ट और परफेक्ट का यूज नहीं है, तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, इन लोग का नाम लिखेंगे। कौन है भाई, सुधा है, ठीक है, सुधा है और शेफाली है। अब सबसे पहला क्वेश्चन आपके मन में क्या अराइज होता है कि हम किसको एक्स लें और कैसे इसको स्टार्ट करें, क्वेश्चन को कैसे स्टार्ट करें। तो ध्यान दीजिएगा, प्रोडक्ट तो दिया है यानी इसी से हम लोग काम करेंगे। फिर आगे क्या बोला है, if twice of the age of Shefali, अगर हम शेफाली की उम्र को ट्वाइस करते हैं, शेफाली की उम्र को अगर हम ट्वाइस करते हैं तो इसका मतलब है कि शेफाली की उम्र को ट्वाइस करना है ना, तो पहले उसको कुछ मान तो लें। तो मैंने इसको क्या मान लिया, शेफाली को एक्स मान लिया। क्या एज्यूम कर लिया, let the x year old, ये एज्यूम किया, ठीक है। अब जब इसको एज्यूम किया तो क्या बोल रहा है कि twice of the age of Shefali is more than Sudha age by eight years. अगर मैं शेफाली की उम्र का ट्वाइस करता हूं तो सुधा की उम्र से आठ साल ज्यादा हो जाता है, सुधा की उम्र से एट ईयर ज्यादा हो जाता है। अब ध्यान दो, इसका मतलब किसका, जब इसने ट्वाइस किया तो सुधा की उम्र से आठ साल ज़्यादा हो गया, आठ साल ज़्यादा हो गया ना, तो इसका मतलब मैं आठ साल अगर लेस कर दूं, एट ईयर्स अगर मैं लेस कर दूं तो किसका उम्र आ जाएगा, सुधा का उम्र आ जाएगा। किसका उम्र आ जाएगा, सुधा का आ जाएगा। समझ में आई बात? सुधा शेफाली के उम्र का अगर मैं डबल करता हूं तो सुधा की उम्र से आठ साल ज़्यादा हो जाता है, ऐसा क्वेश्चन में लिखा है, है ना, more than Sudha age by eight years. तो मैंने क्या किया कि जो ट्वाइस किया है उसमें से आठ साल घटा दिया तो क्या निकल गया, सुधा का एज निकल गया। ओके बच्चों, अब ध्यान दो, ये आ गया आपका सुधा का एज और ये आ गया शेफाली का एज। ओके है, पूछा क्या है, find out the Shefali age, X की वैल्यू निकालनी है, बहुत सिंपल। दोनों का प्रोडक्ट दिया हुआ है बच्चों, क्या दिया है, two x minus eight into x is equals to क्या है बच्चों, वन ट्वेंटी है। क्या है, वन ट्वेंटी। अब मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या हो जाएगा बच्चों, टू एक्स स्क्वायर, ठीक है ना, एक्स से मल्टीप्लाई किया तो माइनस एट एक्स, और इसको क्या करना होगा, वन ट्वेंटी है तो अब इसको मुझे इस साइड लेके आना होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्वाड्रेटिक का फॉर्मेशन हो रहा है। जब ये उठ के इधर आ गया तो यहाँ क्या बचा, जीरो। अब इसके लिए आपको फैक्टराइजेशन का आना जरूरी है, जिस बच्चे को फैक्टराइजेशन आएगा वही इसको सॉल्व कर पाएगा, ठीक है। इसलिए फैक्टराइजेशन का मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और वहां से फैक्टराइजेशन आप सीख लेना जरूर, ठीक है। तो देखो लिंक दिया रहेगा डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करके फैक्टराइजेशन सीख लेना। कैसे होता है फैक्टराइजेशन बच्चों, पहले तो इसको थोड़ा सा और छोटा हम लोग कर लेते हैं। यहाँ दिख रहा है two eight one twenty, common निकल जाएगा टू, क्या बचेगा x square, okay, minus four x minus sixty. अब ये जब टू नीचे आया जीरोस के तो क्या हो गया बच्चों, x square minus four x minus sixty is equal to zero upon two. ये सब सिखाने के लिए कर रहा हूँ, एग्जाम में ये सब नहीं करना है, ठीक है। अब ये जीरो की वैल्यू हो गई, अब बचा क्या है आपके पास, x square minus four x minus sixty. इसका फैक्टराइजेशन करना है, क्या करना है, फैक्टराइजेशन। फिर से सिखाता हूँ यहाँ पे भी। तो देखो इसमें क्या होता है, एक्सट्रीम टर्म का प्रोडक्ट करते हैं। तो एक्सट्रीम टर्म का प्रोडक्ट किया तो क्या आ गया बच्चों, माइनस सिक्सटी एक्स स्क्वायर आ गया, minus sixty into x square, minus sixty x square हो गया। बीच को स्प्लिट करते हैं, सोचते हैं कि कोई ऐसा नंबर सोचे जिसका मल्टीप्लीकेशन करने पे ये आ जाए और जोड़ने घटाने पे माइनस फोर एक्स आ जाए। ओके, तो यहाँ लिख लेता हूं मैं x square minus four x minus sixty. मैंने सोचा कि अरे बहुत आसान है, क्या किया जाए, टेन सिक्स जा सिक्सटी होता है, अगर दस में से छः घटाऊंगा तो चार आ जाएगा और टेन और सिक्स को मल्टीप्लाई करूंगा तो सिक्सटी आ जाएगा। तो मैंने रखा क्या कि माइनस टेन एक्स और प्लस प्लस क्या रखूं, सिक्स, माइनस सिक्स। अब देखो plus minus minus ten six जा सिक्सटी, एक्स स्क्वायर आ गया, यानी वेरीफाई हो गया। अब दो टर्मों को मैं क्या करूंगा, कॉमन ले लूंगा। यहां से मैंने कॉमन लिया तो क्या बचा, वन, सॉरी एक्स लिखा हूँ, कॉमन है यहाँ पे आपका यहाँ स्क्वायर है ना, मिस कर गया था, ठीक है। एक्स यहाँ पे होगा बेटा तो क्या बचेगा, एक्स माइनस टेन। यहाँ पे क्या कॉमन ले सकता हूँ, प्लस सिक्स कॉमन ले लूंगा तो एक्स माइनस टेन बचेगा। फिर कॉमन ले लिया एक्स माइनस टेन को तो क्या बचा, एक्स प्लस सिक्स बचा, ठीक है ना। तो ये मैंने ले लिया है और ये सब किसके बराबर था, जीरो के बराबर था ना। तो इसका एक कंपैरिजन होता है बच्चों, x minus ten is equal to zero, therefore x is equal to ten. ये ध्यान देना जरा सब बॉक्स में। X plus six is equal to zero, therefore x is equal to क्या हो जाएगा, माइनस सिक्स। क्या उम्र कभी नेगेटिव में होता है बच्चों, एज कभी माइनस में होता है? नहीं होता है ना। तो ये वाला वैल्यू हम लोग नहीं लेंगे। आपका वैल्यू क्या होगा, ये, यानी शेफाली का उम्र कितना हो गया बच्चों, टेन ईयर्स हो गया। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक तरीका ये था करने का, ठीक है, जो कि लेंदी मेथड है, ओके। दूसरा मेथड क्या है, हिट एंड ट्रायल, है ना, by hit and trial method. By hit and trial method क्या होता है कि जब आपने ये इक्वेशन फॉर्म किया, जब आपने ये इक्वेशन टू एक्स माइनस एट और एक्स फॉर्म किया, आपको करना क्या था कि बस देखो टेन ईयर है तो ये आपका आंसर है, ऑप्शन को आपको इसमें बैठा के देखना था क्या हो रहा है, ठीक है। जैसा कि ऑप्शन है टू एक्स माइनस एट, तो मैंने यहाँ पे एक्स की जगह क्या किया, टेन रख दिया, तो यहाँ टेन आ गया इस वाली जगह पे, ओके। यहाँ टेन रखा तो दो दहा के बीस, और बीस में से आठ गया तो कितना आ गया बच्चों, बारह आ गया, आ गया आंसर एक सौ बीस, है ना। इसी को कहते हैं हिट एंड ट्रायल मेथड। क्या किया मैंने, ऑप्शन रखा टेन, दस दूनी बीस, बीस में से आठ गया बारह, और x बराबर टेन, मैंने यहाँ टेन रखा, फिर देखा दोनों का प्रोडक्ट करके तो क्या आ गया, वन ट्वेंटी आ गया। क्या आ गया, वन ट्वेंटी। तो अब ये क्या हो गया, इन दोनों का प्रोडक्ट एक सौ बीस था ना, देखो एक सौ बीस आया था ना प्रोडक्ट, अब मैच कर गया, दैट्स योर आंसर। यही करते हैं क्या, by hit and trial method, जो कि कंपटीशन में यूज किया जाता है ऐसे क्वेश्चंस के लिए। मैंने दोनों सिखा दिया है आपको, ट्रेडिशनल मेथड भी और न्यू मेथड भी, ट्रिक शॉर्ट ट्रिक, ठीक है ना। तो अब तक अगर समझ में आ गया तो फटाफट लाइक करो, तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करवाऊं, ठीक है। आ जाओ एक और क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, 18 year ago father was three times as of his son. क्या बोल रहा है बच्चों, 18 year ago father was three times of his son. जो फादर है, कौन, फादर, ठीक है, और कौन दिया है, सन के बारे में दिया है। और बात क्या कर रहा है, प्रेजेंट की, और किसकी बात कर रहा है बच्चों, 18 ईयर एगो यानी पास्ट की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, पास्ट की, ठीक है। Now the father is only twice of his son, यानी प्रेजेंट और पास्ट की बात कर रहा है। अब बोल रहा है कि आपके जो फादर हैं वो सन के सिर्फ दो गुना ही है, कब, प्रेजेंट में। अब पास्ट में क्या थे, वह थ्री टाइम्स थे, और पास्ट कितना गैपिंग है पास्ट के बीच में, 18 इयर्स का गैपिंग है। कितने का गैपिंग है, 18 इयर्स का। तो ध्यान दो, एकदम सिंपल सा है। बोला है अगर eight year, uh, 18 year ago father was three times of his son, तो पहले सन का निकालो, किसका निकालो, सन का। सन का एक्स मान लिया आपने, इस सन का उम्र क्या हो गया, एक्स। 18 साल पहले सन की उम्र कितनी रही होगी, एक्स माइनस एटीन रही होगी, कोई डाउट नहीं, ओके है। चलो अब क्या बोला है, now the father is only twice of his son. और आज के समय प्रेजेंट में फादर की उम्र क्या है, अपने सन की ट्वाइस है, सन की क्या है, ट्वाइस है। अब एक बात क्या देखना है कि 18 year ago father was 3 times of his son. तो 18 ईयर एगो फादर की एज ये थी, ये थी ना, तो, आ, सॉरी, आ, सन की एज ये थी, तो फादर की एज क्या हो जाएगी बच्चों, इसकी 3 टाइम्स, जो एक्स माइनस एटीन है इसका 3 टाइम्स, ओके है। अब कंपैरिजन किसका किसका करना है, तो कंपैरिजन करना है फादर का उम्र फादर से, फादर का उम्र फादर से, ठीक है। तो कंपैरिजन के लिए यानी इक्वेशन का फॉर्मेशन आपने कर दिया। अच्छा ये क्या बराबर है दोनों, बिल्कुल बराबर नहीं है ना, कैस क्यों, क्योंकि ये 18 साल पहले की उम्र है और ये प्रेजेंट की उम्र है, तो इसको बराबर करने के लिए मैंने क्या किया, प्लस एटीन कर दिया। क्या किया, प्लस एटीन कर दिया। क्यों, क्योंकि 18 साल जोड़ दिया तो इसके, आ, <clears throat> सॉरी यहाँ पे, आ, आपको जो है माइनस एटीन करना होगा, है ना, माइनस एटीन करना होगा। क्यों माइनस एटीन करना होगा बच्चों, क्योंकि ये 18 साल पहले की उम्र है, पास्ट की उम्र है, और ये प्रेजेंट की है, तो प्रेजेंट में से जब 18 साल घटाएँगे तभी ना पास्ट वाले के बराबर होगा, इसलिए घटाना पड़ेगा, ठीक है। माइनस एटीन सॉल्व कर लेते हैं, three x fifty four two x minus eighteen, जो आपका एक्स हो इधर आ गया तो आ गया three x minus two x minus eighteen plus fifty four. एक कितना बचा बच्चों, क्या हो गया बच्चों, यहाँ एक्स आया और यहाँ पे 36 हो गया, ठीक है, ये 36 हो गया, प्लस माइनस माइनस कर दिया तो एक्स बराबर कितना हो गया बच्चों, 36। तो यहाँ पे क्या हो गया, एक्स बराबर 36 और ये टू एक्स है तो टू इंटू एक्स कितना हो जाएगा, टू इंटू थर्टी सिक्स कितना हो जाएगा बच्चों, 72। यानी ये फादर का एज हो गया और ये सन का एज हो गया। पूछा क्या है, sum of the present age of both, दोनों का प्रेजेंट एज का सम निकालना है। इसका मतलब सम कितना हो जाएगा बच्चों, सम हो जाएगा 36 प्लस 72, इट्स मीन्स 8 और सेवन थ्री वन हंड्रेड एट ईयर्स, है ना, 108 साल हो जाएगा सम। तो बच्चों अगर अब तक आपने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर दो। बहुत ही जल्द मैं थर्ड पार्ट लेके आऊंगा एज रिलेटेड क्वेश्चन से संबंधित। तो अगर आपने अब तक लाइक नहीं किया तो किस बात की कंजूसी, फटाफट लाइक कर दो और हो सके तो वीडियो को शेयर भी करो, अच्छा लगे तो कमेंट भी करना। Thank you.
One, two, three, come on! Come on, come on.